नमस्कार दोस्तों, GillwanEyecare यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए नया विषय लेकर आया हूँ। आज का हमारा विषय है कॉमन आई प्रॉब्लम और उनके आंसर। दोस्तों, आज हम लोगों के मन में जो कॉमन आई प्रॉब्लम के जो है बारे में क्वेश्चंस होते हैं उनका जो है मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो कॉमन आई प्रॉब्लम और उनका सॉल्यूशन। दोस्तों, जो पहला जो क्वेश्चन होता है लोगों के मन में, क्या सफ़ेद मोतिया के ऑपरेशन में दर्द होता है? तो दोस्तों इसका जवाब है नहीं। दोस्तों, सफ़ेद मोतिया के ऑपरेशन में आजकल जो तकनीक है जिसको हम फेको एमल्सिफिकेशन के नाम से जानते हैं, इस विधि में दोस्तों ना तो आंख में इंजेक्शन लगाया जाता है और ना ही कोई चीरा दिया जाता है जिससे कि टाका लगाया जा सके, और बिना टाके का ऑपरेशन होता है। दोस्तों, ये बिना टाके और बिना टीके के ऑपरेशन होता है और इसमें बिल्कुल भी दर्द नहीं होता है। दूसरा जो क्वेश्चन होता है दो, दोस्तों, क्या चश्मा हटाने के लिए जो लेज़र होता है वो दोबारा से हो सकता है? दोस्तों, जो लेज़र होता है आंखों का चश्मा हटाने के लिए, उसमें हम कॉर्निया की मोटाई को जो है कम करते हैं लेज़र विधि के द्वारा, तो दोबारा से जो लेज़र ऑपरेशन नहीं हो सकता दोस्तों। उसके बाद जो है कॉम्प्लिकेशन होने का रिस्क होता है, आंख में केराटोकोनस की प्रॉब्लम हो सकती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और ये आई टेस्टिंग जो हम करते हैं, दस बच्चों में से चार बच्चों का जो है ये क्वेश्चन होता है। ये क्वेश्चन क्या होता है दोस्तों, क्या बच्चों को दूर की नज़र का चश्मा नज़दीक में भी लगाया जाना चाहिए? तो दोस्तों इसका जवाब है हाँ, क्योंकि दोस्तों जो बच्चों की नज़र होती है वो दूर की वीक हो चाहे पास की वीक हो, क्योंकि एक ही नंबर होता है बच्चों में। दूर और पास की जो प्रॉब्लम होती है दोस्तों, ये चालीस साल की उम्र के बाद में शुरू होती है। अतः चालीस साल से कम किसी भी उम्र में बच्चे का जो चश्मा होता है, चाहे वो माइनस नंबर है चाहे वो प्लस नंबर है, वही नंबर दूर में काम करेगा और वही पास में भी काम करेगा। अतः बच्चों को यह सलाह दी जाती है कि वो दूर वाले चश्मे से ही पास का काम करें, पास के लिए चश्मे को ना हटाएं। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, क्या आई एक्सरसाइज से चश्मा हट सकता है? दोस्तों ये भ्रम है लोगों में कि चश्मा जो है हट सकते हैं, नंबर कम हो जाते हैं एक्सरसाइज से, और आंखों की एक्सरसाइज से दोस्तों हमारी आंखों की मांसपेशियां जो है वो मजबूत होती हैं, हमारी आंखों का स्ट्रेस कम होता है, जिनकी मांसपेशियां कमज़ोर होती हैं वो ठीक हो जाती हैं, स्ट्रेस कम होता है इसका, आंखों का भारीपन ठीक हो सकता है, लेकिन दोस्तों चश्मे का नंबर ठीक कम नहीं होता एक्सरसाइज से। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, जो दान की हुई आंख का कौन सा हिस्सा जो है ट्रांसप्लांट किया जाता है? दोस्तों जो मरे हुए आदमी की आंख जो है दान की जाती है तो आंख का कौन सा हिस्सा जो है जो ट्रांसप्लांट किया जाता है? तो दोस्तों आंख का जो सामने का हिस्सा जो है जिसे हमें दिखाई देता है, जो एक पारदर्शी होता है जिसको हम कॉर्निया कहते हैं, तो दोस्तों, कॉर्निया को जो ट्रांसप्लांट किया जाता है, बाकी और कोई भी हिस्सा ट्रांसप्लांट नहीं होता। अगला जो क्वेश्चन है, चश्मे का नंबर किस उम्र तक बढ़ता है बच्चों में? बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। दोस्तों, जो बच्चों का नंबर होता है, बच्चों की जो आईसाइट वीक होती है, उनकी ग्रोथ से रिलेशन होता है, क्योंकि जैसे हमारी ग्रोथ होती है, आंख की ग्रोथ भी होती है, तो उससे आंख का जो कॉर्निया और रेटिना के बीच का डिस्टेंस बढ़ता है उम्र के हिसाब से, तो जब तक हमारी ग्रोथ कंप्लीट नहीं होती तब तक वो नंबर बढ़ता है। अतः 21 या 22 साल की उम्र तक सभी बच्चों का नंबर ग्रो करता है और उसके बाद स्टेबल हो जाता है। आज के विषय में दोस्तों मैं इन्हीं सवालों को शामिल कर सका। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।